आज बिधाय के तौर पर शेपत लेने के बाद कलपना सोरेन क्या जहारखन की सियम बनेंगी अगर सियम नहीं बनती हैं तो फिर कौन सी जिम्यदारी मिलेगी अगर मंत्री बनती हैं तो कौन सा मंत्राले उनके पास होगा क्या आलमगीर आलम के पास जो तमाम मंत्राले हैं वो कलपना सोरेन को सुपूर्द कर दिया जाएगा इन तमाम सवालों के जवाब हम ढूंडने की कोशिस करेंगे उस पर बात करने की कोशिस करेंगे उससे पहले गुज़ारिश है चैनल पर पहली बार आ है तो करें वीडियो को लाइक करें बता दे आज साम पांच वजे कलपना सोरेन विधाय के तोर पर बकायदा शपत ग्रहन करेंगी और उसके बाद वो अब विद्वत तोर पर जारखन सरकार का हिस्सा हो जाएंगे ये चर्चा नेशनल मीडिया से लेकर तमाम मेडिया प्लेटफ फिर इसे चमपई सोरेन के अपमान से जोड़ दिया जाएगा और फिर एंडियो को जेमेम पर इंडिया गटवंधन पर हमला करने का एक और मौका मिल जाएगा और जो जहमों की सरकार है वो एक भी मौका एंडियो को नहीं देना चाहती है क्योंकि उसकी नजर जारखन मिलेगा कलपना सोरेन को खबर यही है कि कलपना सोरेन विधाय किश्पत लेने के बाद उनको मंत्री बनाया जा सकता है आपको बताते कि एक मंत्री का फदखाली है इसके लबाद चर्चा ये भी है कि आलमगार आलिम के यहां से करोड़ों के कैश ब्रामत हुए और चमपई सोरेन की सरकार का चाबुक जो है वो आलमगीर आलम पर चला है तो अब खबर चल पड़ी है कि चमपई सोरेन ने जिसरीके से मंत्राले छीने हैं तो क्या ये मंत्राले कलपना सोरेन को दे दिये जाएंगे अब इसके भी दो पहलों एक हो सकता है चुकि उनके पास ग्रामिन बिभाग है और चुकि ज़्यादा काम अगर तिंचार मेरे गाउं में होते हैं तो इससे जहामों की सरकार को फायदा होगा लिखिन सवाल ये भी है कि क्या कॉंगरस इस बात के लिए तयार होगी क्योंकि ये एक बड़ा मंत्राले है तो कॉंगरस कभी ने चाहेगी कि ये म पताम उठाने से पहले 100 बार सोची कि इस वक्त जे मिम कॉंगरस जो है वह आपस में ताल मेल बना कर चलना चाहे क्योंकि 2024 में ही जो है विधान सभा का चुनाव और NDA से कड़ी टक्कर जो है वो मिलने वाली है इसलिए कहा जारा है कि आलमगीर आलम से जो मंत्राले चीने ग प्रदिव यादव के बगावत के बाद वो टिकट जो है दिपका पांडे के बजाए जो है प्रदिव यादव को दे दिया गया तो दिपका पांडे के बारे में खबर है कि आलमगीर आलम के पास जो मंत्राले था वो दिपका पांडे को दिया जा सकता है और जो एक और मंत वह संभब नहीं होता, सब कुछ परस्तितियों पर मिर्वर करता है, आपको क्या लगता है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, बहुत बहुत धन्यवाद